मिलोडियस, सिंपल, सोलफुल सिंगर एन ब्राण एमिज़र अप स्टेट उत्राखंड आईए अजम आपको इंडियन आइडल सीजन 12 के चहीते कंटेस्टेंट और फैन्स के फेबरेट पवंधी प्राजन की राइफ स्टोरी के बारे में कुछ बाते बताते हैं पवंधी प्राजन का जन्म 27 जुलाइं 1996 में चमपात उत्राखंड के एक मिडल क्लास परिवार में हुआ था पवंधी प्राजन एक म्यूजिकल फैमिली से बिलॉंग करते हैं पर उनका इंडियन आडल के मंच तक आने का सफ़र काफिक चनौती पूर्ण रहा है आई यह जानते हैं उनकी लाइफ स्थोरी पवंधी प्राजन के फादर सुरेश राजन एक जाने माने कुमानी फॉक्स सिंगर है और बहन जोती दीप राजन भी सिंगर है और परफॉर्मेंस करती रहती है पवंदी प्राजन को बच्पन से ही ना सिर्फ सिंगिंग का पर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बजाने का भी शौक रहा है जी हां पवंदी प्राजन वन दे यंगिस तबला प्लेयर अवर्ड अधी एज अफ तू पवंदी प्राजन ने अपनी स्कूलिंग उनिवर्सित पवंदी प्राजन अपने कॉलिज फंक्शन में परफॉर्म करते ही रहते थे और चंडिगर्ण में बैंड रायट का हिस्सा भी थे पर पवंदी प्राजन को असली फेम 2015 में मिला जब वो एज़ा कंटेस्टिंग इंडिया शो में पेमस सिंगर शान की टीम में नज़र आय और बन गए तो वॉइस इंडिया के विनर के खिताब के साथ पवंदीब को एस प्राइस पचास लाख रुपए एक कार और एक म्यूजिक कंपनी के साथ कॉंट्राक का मौका मिला पवंदीब ने शो जीतने के बाद कभी पीछे मुड़के नहीं देखा पवंदीब ने की खुशी का चिकाना तब नहीं रहा जब पवंदीब राजन में 2020 में इंडियन आडल सीजन 12 में एस अप कंटेस्टन एंटर किया देखते ही देखते वो यहां भी जजज़स और पब्लिक के चहीते बन गए और सेट पे आने वाले गेस्ट से खूब तारीफे बटोरी हाल की और अरुनिता कांजलाल की जोगी पसंद आने लगी पवंदीब राजन को ओंस्टेज रुमैंटिक आंगल फैंस को इतना पसंद आया कि देखते ही देखते ही यह अरुदीद के नाम से वेमस हो गए पवंदीब राजन अभी भी इन आडल सीजन 12 का हिस्स्टा है और फा